आज का टॉपिक है परसंटेज परसंटेज एक्षली सिंप्लिफिकेशन में भी वागता है पुश्चन पी आ जाते हैं परसंटेज के एक पुश्चन नेते हैं परसंटेज का 37.5 परसंट आफ शिक्स पॉर्ड जीरो इसका नॉर्म नॉर्मल किस तरी के साट आप करते हैं 37.5 परसंट का मतलब एंडेट नीचे इंटु 6400 इस तरी के साट आप करेंगे एक कोई टाया हूं जिरुआ है तो है तो है तो फिन दोना के मल्डिप्लाइब करेंगे हम कोई सभी मैं आठीट से तो यह एक लॉक्स अप्रॉक्सिम्ट नहीं आएगा तू फू फो जिरॉ तू फो फो डॉल जिरॉ आया इस कांग से लेकिन बहुत है लेंदी है और मैं एक ट्रीग बता रहा हूं जिससे आप आसानी से मेंटली भी सॉल्ट कर सकते हैं यह 37.5% of 6400 को कैसे वो देखते हैं जैसे कि मैं डारी बता रहा हूं आपको इसको एक आंसर तो यह है दूसरा आंसर मैं डारेक्ट थी वाई एट इन्टो शिक्स फूर डॉल जी रखर हो तो आप इससे डिवाइट कर सकते हैं मेंटली एटेट है 648 एट आएगा एट यह 24 होगे है से मैं त्री भाई एट किस तरीए पता चला 37.5% को देखते में 358 हम परसेंटेज को फ्रेक्शन में तोड़ लेते हैं उसे हम रट लेंगे चाहिए याद करने के मैंटली आज जाता है ज्यादा तफ नियुक्त तो बहुत ईजी हो जात परसेंटेज निकालना है कुछ जो प्रेडिफाइन परसेंटेज है उसको मैं लिख देता हूं उसको आप रट लीजिए और उससे यह सब निकल जाएंगे 37.5 परसेंट या 44.44 परसेंट आ जाता है कभी-कभी तो इस तरीकी का इसको सॉट आउट गणने का डारिक मैंटन वहता रहा हूं या पिर आपको कुछ बस रतने होंगे इस हंदे परसेंट का मतलब क्या वादा रहा है वाल मैं वाइव बान और गवाइव परसेंट लोटा था ट्री वाइवर फिट्यवर्चन गडलब क्यावता है 1 भाई 2 33.33% का मतलब क्या बाता है 1 x 3 25% का मतलब होता है क्या वन वाइफ फोर तो हमी यह दिरक वाता हम इससे मड़ी पिल कर ले देंगे 75% त्रीवाइफ पर निकाल लें उसका फिर दो और वाइट निकाल लेंगे इसे ओटाय कि इसी ओड़ाय कल्कुलेसिन इतना हमें पेपर अपन नहीं करना पड़ेगा अभी 37.5% वाले को देखेंगे पहले हम इसको देख लेते हैं इस टेविल को इस टेविल को हम याद पर लेंगे बहुत ईजी है 25 के बाद 16.66% को वन वाइफ फाइफ के जाए निन स्वरी 20 परसेंट को वन वाइफ फाइफ और 16.66% होगा हमारा 1 by 6 14.2857% होगा 1 by 7 12.5% होगा 1 by 8 11.11% होगा 1 by 9 10% होगा हमा आव यह से 1 by 10 होगा होगा और 9.09% होगा हमारा 1 by 11 इसी तरी के से 8.33% होगा हमारा 1 by 12 इसी तरी के से 8.33% होगा हमारा 1 by 12 अब मैंने 37.5 परसेंट डायरेक्ट मैंने 3 by 8 लिंग दिया था यह पोल दू जहां पर कैसे हैं यह यहां पे इसको हम 3 से मृट लिप्लाइ करेंगे दर दोन अतरा बोत है तो यह 37.5 हो जाएगा और यह 3 by 8 हो जाएगा जिसना बतल जाएगा 37.5 परसेंट एजी लिए अब में दे देता है कोजिशन 44 परसेंट 44 परसेंट कोईशन दे देता है परसेंट किस तरीके से निकालेंगे इसका वो इस तरीके से क्या बोलते हैं पेपोर करके कोई निकालेंगे डारेक हमारा यह दे रखाया तो इदर फोर से मंट्रिप्लाइए इदर फोर से मंट्रिप्लाइए यानि कि फोर भाई नाइन हो जाएगा इसको मेंटलेंगे इजली कर सकते हैं इसी तरीके से हम इन सब का वो निकाल लें इन फ्रेक्शन का यूज करके हम काफी कुछ कॉम्प्लेक्स जो होते हैं परसेंटेज उसको इजली सौट आउट कर सकते हैं इस टेवल को हम बस अपने दिमाग में रखने याद कर लें आसानी से हो जाएगा अस वन बाई वन से लेक्वाद बाई टू एंट ठीवाइट एंट टोल्फ तक है बाकि तो कुछ तो याद होंगे कुछ हैं बस जो रटने पढ़ेंगे एट पांट ट्री परसंट वाले को रटना पढ़ेगा नेंट पॉंट जीरो नाइन इसका जित तो आप इस तरीके से पेपर वग करके नहीं लिखाने के इसका मल्टीबिल नाइन का मल्टीबिल है कितना यह है नाइन का मल्टीब नाइन टाइंस है तो नाइन भाई 11 इंटू 72 इसको फिर सॉट आउट कर लो तो परसेंटेज बहुत इजी हो जाएगा इस टेवल को याद क करके आप इस टेवल को रट लीजिए और प्रसेंटेज या अगर हो जाता है तो सिंप्लिफिकेशन के या अप्रो एप्रोक्सीमेशन के जितने भी कुशन है आप एजिली कर सकते हैं थैंक्यू करें प्रसेंगा स्टड़ हो जाएगा याउ खिड़ एप्राइज के लाएगा घर जाएगा मनाना में जाएगा।